दोस्तों, आज के इस एपिसोड में आप सबका स्वागत है। और अक्सर जो हमसे सवाल पूछे जाते हैं कि government में जॉब में कितनी Salary आपको मिलती है, अक्सर कमेंट बॉक्स में अगर आप हमारे चैनल पे फॉलोअर हैं या सब्सक्राइब किया है तो आपने देखा होगा कमेंट बॉक्स में अक्सर बच्चे पूछते हैं कि सर आपकी Salary कितनी है। तो चलिए आज के इस Video में हम आपको बिल्कुल क्लियर कर देंगे कि हमारी Salary या किसी भी टीचर हो या मेडिकल ऑफिसर हो उनकी Salary कितनी होती है, क्योंकि आज के इस Video में हम बिल्कुल क्लियर आपको कर देंगे कि Salary किसके कितनी है। तो Salary के जो भी स्ट्रक्चर है वैसे तो बड़े कन्फ्यूजन वाले होते हैं। आप लोगों को अगर आप लोग किसी ऐसी फैमिली से बिलोंग करते हो जहाँ पे कोई government जॉब में है तब तो आपके लिए समझना मुश्किल नहीं है, लेकिन अगर कोई नहीं है तो थोड़ा सा ज़रूर मुश्किल हो जाता है। तो 2006 में जो है सिक्स्थ पे कमीशन के अनुसार सिक्स्थ पे स्केल लागू हुआ था और 2016 में सेवेंथ पे स्केल लागू हुआ था। तो जो government जॉब में दो तरीके की Salary होती है, कुछ Salary तो स्टेट government की होती है और जो दूसरा Salary का स्ट्रक्चर होता है वो यूजीसी नॉर्म के अनुसार होता है। तो अगर आप किसी स्टेट की government जॉब में हैं तो वहाँ का Salary स्ट्रक्चर थोड़ा सा डिफरेंट होता है, और किसी यूनिवर्सिटी में है या सेंट्रल यूनिवर्सिटी में है तो वहाँ का जो Salary स्ट्रक्चर होता है थोड़ा सा डिफरेंट होता है। तो जो सिक्स्थ पे में स्ट्रक्चर था Salary का, थोड़ा सा उसको मॉडिफाई करके जो सेवेंथ पे स्केल में उसको चेंज किया गया था, बहुत मामूली से परिवर्तन किया गया था, बहुत ज़्यादा कोई Salary में फ़र्क नहीं किया गया था। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि सिक्स्थ पे में क्या था, क्योंकि आज भी बहुत से लोग सिक्स्थ पे स्केल के अनुसार ही हैबिचुअल है और आसानी से समझ में आ जाता है। तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि जो सिक्स्थ पे स्केल था उसमें ग्रेड पे का क्या कॉन्सेप्ट था। तो सिक्स्थ पे स्केल में जो पे बैंड थ्री और पे बैंड फोर, मेनली इन्हीं दोनों कैटेगरी में हम लोग की जॉब आती है। पे बैंड थ्री में तीन स्केल थे, लेकिन जिसमें बेसिक सबका सेम था, केवल आपका ग्रेड पे चेंज होता था। तो बेसिक सबका उन पंद्रह हज़ार छः सौ से उनतालीस हज़ार एक सौ, यानी कि fifteen thousand six hundred to thirty nine thousand one hundred plus G P. और ये जीपी जो है स्केल वाइज बदलता है था, यानी कि अगर आप लेक्चरर थे तो लेक्चरर की जीपी ग्रेड पे चौवन सौ थी, रीडर की ग्रेड पे छाछठ सौ थी और प्रोफेसर की ग्रेड पे छिहत्तर सौ थी। और अगर आप किसी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में थे वहाँ पे थोड़ा सा चेंज था। सेंट्रल यूनिवर्सिटी में जो लेक्चरर की स्केल थी वो तो पे बैंड थ्री में ही थी, यानी कि बेसिक पंद्रह हज़ार छः सौ से उनतालीस हज़ार एक सौ था और जीपी वहाँ पे छाछठ सौ थी। लेकिन जो रीडर और प्रोफेसर वो पे बैंड फोर में थे। पे पे बैंड फोर की जो बेसिक Salary थी वो थी सैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर सड़सठ हज़ार प्लस जीपी सतासी सौ, और जो पे बैंड थ्री थे उसमें जो चौवन सौ ग्रेड पे था उनको लेवल टेन दिया गया है, जो छाछठ सौ ग्रेड पे था उनको एलेवन दिया गया है, और जो छिहत्तर सौ ग्रेड पे थे उनको लेवल ट्वेल्व दिया गया है। और जो पे बैंड फोर में सतासी सौ जी पी पे थे उनको लेवल तेरह दिया गया है, और पे बैंड फोर में जो दस हज़ार के ग्रेड पे पे थे उनको लेवल चौदह दिया गया है। तो जो पांच कैटेगरी के पे बैंड थे, यानी कि पे बैंड थ्री में तीन और पे बैंड फोर में दो थे, तो इनको क्रमशः लेवल टेन, एलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन और फोर्टीन ये पांच लेवल में डिवाइड कर दिया गया है। तो <clears throat> अब देखते हैं कि लेवल का क्या कॉन्सेप्ट है। तो जो लेवल टेन है, लेवल टेन की जो बेसिक पे स्टार्टिंग होगी वो होगी छप्पन हज़ार एक सौ से। जो लेवल ग्यारह की जो बेसिक पे होगी, यानी कि जो स्टार्टिंग Salary होगी वो होगी सड़सठ हज़ार सात सौ, और जो लेवल ट्वेल्व की जो बेसिक पे होगी वो होगी अठहत्तर हज़ार आठ सौ। इसी प्रकार जो लेवल तेरह की जो बेसिक पे होगी, यानी जो शुरुआती पे होगी वो होगी एक लाख अठारह हज़ार पाँच सौ, और लेवल चौदह की एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ। तो ये सिर्फ बेसिक पे थे, प्लस इसमें डीए और ऐड होगा। और डीए का निर्धारण जो है हर साल सरकार करती है, साल में दो बार डीए आपके चेंज होते हैं। तो ये तो हमने देख लिया कि लेवल के अनुसार कि कौन-कौन से लेवल में Salary डिवाइड की गई है। और अब देख लेते हैं कि अगर किसी स्टेट में आप काम कर रहे हैं, स्टेट government के अंडर में, तो आपकी Salary का स्ट्रक्चर क्या होगा। तो स्टेट government में जनरली जो है पे बैंड थ्री को ही अप्लाई किया गया है। पे बैंड थ्री में ही लेक्चरर, रीडर, प्रोफेसर और मेडिकल ऑफिसर सभी एक ही जैसे हैं, और लेक्चरर की या मेडिकल ऑफिसर की स्केल सेम है। विशेष रूप से अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो एमओ और लेक्चरर की स्केल सेम है, कोई इसमें चेंजेस नहीं है। और ये दोनों जो है लेवल टेन में आते हैं। जो रीडर है वो आपके लेवल एलेवन में आते हैं और जो प्रोफेसर है वो लेवल ट्वेल्व में आते हैं। तो अगर आपकी नियुक्ति मेडिकल ऑफिसर पे हुई है तो आपकी जो बेसिक पे होगी लेवल टेन में छप्पन हज़ार एक सौ होगी प्लस डीए, और वर्तमान में जो डीए है वह सत्रह प्रतिशत है, <clears throat> जो कि कोविड की वजह से पिछले एक साल से नहीं बढ़ा है। तो एक अनुमान के मुताबिक जो है ये पच्चीस से छब्बीस परसेंट हो जाएगा जब से मिलना शुरू होगा। तो आपकी Salary जो है लगभग जो शुरुआती Salary होगी सत्तर हज़ार के आसपास होगी। तो इस प्रकार जो है ये Salary का स्ट्रक्चर था पूरे government सेक्टर में। तो मुझे उम्मीद है कि आपको इस Video में Salary से रिलेटेड जितने भी आपके सवाल होंगे उन सब का जवाब आपको इस Video में मिल गया होगा। इन सब के अलावा एक चीज़ का और प्रभाव पड़ता है आपकी Salary पर, वो है कि आपकी जो जॉब है कितने साल पुरानी है, क्योंकि हर साल जो है Salary में इंक्रीमेंट होता रहता है।
तो ये जो बेसिक पे है इसमें हर साल लगभग तीन परसेंट का इंक्रीमेंट होता है। तो इस तरीके से हर साल आपकी Salary जो है लगभग डेढ़ से दो हज़ार बेसिक पे हमेशा इसका बढ़ जाता है। तो सेवेंथ पे स्केल में हर साल कितना इंक्रीमेंट होगा, जो एनुअल इंक्रीमेंट होता है Salary का, ये आपको आसानी से वेबसाइट पे अवेलेबल है। आप सर्च करके उसको देख भी सकते हैं कि हर साल आपकी नौकरी कितनी पुरानी होगी तो आपकी Salary में कितना इंक्रीमेंट होता जाएगा। तो मुझे उम्मीद है कि आगे से किसी के भी मन में Salary को लेकर कोई सवाल अब नहीं रह जाएगा, क्योंकि इस Video में हमने आपको सारे डाउट्स क्लियर कर दिए हैं। और जहाँ तक मे-, मेरी Salary की बात है तो मेरा जो है लेवल टेन है, तो मेरी जॉब को लगभग सात से आठ साल हो चुके हैं। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मेरी Salary कितनी होगी। तो अगर आपको आज का Video अच्छा लगे तो इसे अधिक से अधिक लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।